हेलो फ्रेंड्स और वेल्कम बेक सो जेके एससबी क्लास 4 के जो एड्मिट कार्ड है वो फिर से उनका लिंक जो है एक्टिव हो चुका है और आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं जेके एससबी की ओफिशिल वेबसाइट पे तो मैं आपको बता दूँ के जेके एससबी का जो लिंक है क्लास 4 के एड्मिट कार्ड के लिए वो एक्टिव हो चुका है जी सो आप उसको डाउनलोड कर सकते हो अपने एड्मिट कार्ड को सो जैसे आप जेके एससबी की ओफिशिल वेबसाइट पे जाते हो आपको ये इंटरफेस देखने को मिलेगा और जैसे आप स्क्रोल डाउन करते हो और आपको जहां देखने को मिलेगा So download admit card for class 4 under notification number 1st of 2020 तो आप इस link पे क्लिक करेंगे इस link पे क्लिक करने के बाद आप अपना admit card जो है डाउनलोड कर सकते हैं इस link को मैं description box में डाल दूँगा और pin comment में भी डाल दूँगा अब वहाँ से भी इसको directly access कर पैंगे और वहां से अपना Admit Card जो है डाउनलोड कर पाएंगे तो सारे लोग जो है अपना Admit Card डाउनलोड कर लें और अपना जो भी आपका Admit Card पे Center of Examination है उसको चेक कर लें और उसको अगर किसी भी प्रकार के आपको कोई प्रॉब्लम आती है अगर किसी भी प्रकार का आपके Admit Card में कोई इशू है तो आप JKSSB को इमेल कर सकते हैं उसके बाद JKSSB आपका जो भी प्रॉब्लम होगी जो भी मतलब प्रॉब्लम होगी आपके Admit Card में कोई इशू आएगा ठीक है अगर कहीं अपका फोटो मैच नहीं कर रहा है या फोटो नहीं आया है जब signature नहीं आया है तो आप उस चीज़ को mail कर सकते हो JKSSB को और JKSSB आपके जो भी प्रॉब्लम है उसको address करने की कोशिश करेगी यही अपडेट है अभी के लिए सो थेंक्स